जी हाँ हाय गाइस हेलो फ्रेंड्स आप देख रहे हैं ये अद्भुत ऐतिहासिक प्राचीन कालीन पाकड़ का वृक्ष। जी हाँ बट वृक्ष के नीचे गया में गौतम बुद्ध को ज्ञान मिला था, वह तो दुनिया जानती है, लेकिन आप देख सकते हैं NANDI भौजी का पोखरा, चंपापुर गनौली पंचायत के तहत। कौन सा गांव है?
धंगड़हिया।
धंगड़हिया। चंपापुर गनौली पंचायत के धंगड़हिया गांव में अवस्थित ये अद्भुत प्राचीन कालीन पाकड़ का पेड़, जिसके संरक्षण संवर्धन की बात चल रही है। हम सभी चाहते हैं इस पाकड़ के वृक्ष का भी हमारे साथ दिल्ली से पर्यटन विभाग द्वारा भेजे गए प्रतिनिधि मिस्टर नमन कुमार जी भी मौजूद हैं, गांव के लोग हैं। जी हाँ, वाल्मीकि नगर पश्चिम चंपारण के आसपास के लोग खुद ब खुद भी नहीं जानते, अधिकारीगण भी जल्दी आने की कोशिश नहीं करते, लेकिन हमारा यूट्यूब चैनल खोजबीन के माध्यम से हमारा प्रयास है कि इन वृक्षों का संवर्धन हो, संरक्षण हो और इस जगह पे पर्यटक आएँ, उनके लिए सारी व्यवस्था की जाए। देख सकते हैं आप हमारे बीच समाज सेवी मुनीलाल दास ग्रामीण, हमारे बीच वार्ड सदस्य के रूप में और समाज सेवी आशीष आनंद जी वाल्मीकि नगर, हमारे बीच खोज खबर के रिपोर्टर संगीत आनंद जी, सभी लोग मौजूद हैं, गांववासी मौजूद हैं। कितना साल पुराना है ये पेड़?
मेरे बहुत पुराना हमनी के जानकारी नहीं है बाप दादा हमनी के नहीं के जानत जे कितना पुरान है ई।
कितना पुराना है पेड़? कब से देखे हैं आप इसको?
ना तो हमनी के कुछ जानकारी नहीं है बहुत दिना के भीड़ है।
यानी कई पुश्त लोग देख चुके हैं।
हाँ हाँ
ऐसी उम्मीद है कि ये लगभग 500 से भी ज़्यादा वर्ष
हाँ कोई
हाँ हाँ बहुत ओकरो से
अरे जब बीजा भार
पुराने।
ज्यादा।
के जब अथी को कटले रहे
और जो सोरठी बिरजा भार की कहानी लोग कहते हैं, और ये पोखरा भी जो देख रहे हैं, ये पोखरा जो नज़र आ रहा है ये भौजी का पोखरा है, ये
वही बीजा भार के कहानी है।
हाँ भौजी
फौजी का।
ये पोखरा,
हाँ भौजी का है ये वाला NANDI भौजी लेकिन भौजी वाली आ NANDI वाला वो साइड में है।
वाइट भौजी के ही है NANDI के वो पार बा।
अच्छा, ये भौजी का पोखरा नज़र आ रहा है और ठीक उसके बगल में उस पार न NANDI का पोखरा है।
हम नहर।
और जहाँ देख सकते हैं जहाँ विकास की सख्त ज़रूरत है, और आप सभी देखते रहें और लगातार बने रहें। ये अद्भुत प्राचीन कालीन पाकड़ का वृक्ष, अगर आप इसे देखना चाहते हो तो चंपापुर गनौली पंचायत के धंगड़हिया गांव आइए। जी हाँ दोस्तों, मैं डी आनंद चाहता हूँ इन वृक्षों का संवर्धन हो और इस स्थल को ऐतिहासिक धरोहरों में शामिल किया जाए। धन्यवाद के साथ हमारा हेल्पलाइन चौरानवे तीस नब्बे तिरासी पचहत्तर और सभी उपस्थित लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।